हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है क्रिश और आप देख रहे हैं कारखाना। फ्रेंड्स, आज हम दो गाड़ियों का कंपैरिजन लेके आए हैं। वैसे तो थंबनेल देख करके आपको पता चल ही गया होगा कि आज हम मारुति vitara brezza और टाटा की nexon के बीच में कंपैरिजन करेंगे और देखेंगे कि आपके लिए कौन सी गाड़ी बेहतर होती है। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हम आपके लिए लेके आते रहते हैं ऐसे ही ऑटोमोबाइल जगत की सारी न्यूज़ अपडेट्स जो कि फ्यूचर में आपके काम आ सकती हैं। फ्रेंड्स, कंपैरिजन के लिए हमने इन दोनों कंपनीज़ के टॉप वेरिएंट को चुना है, यानी कि मारुति brezza का Z X I plus A T dual tone petrol और tata nexon की X Z A plus D T A M T petrol को। टॉप मॉडल चुनने की ये वजह रही है क्योंकि इन दोनों के टॉप वेरिएंट या फिर किसी भी कंपनी के टॉप मॉडल में ही सारे फीचर्स मिलते हैं जो कि लोडेड होते हैं, तो हम इसीलिए इन दोनों के टॉप मॉडल्स के बीच में ही कंपैरिजन करके आपको बताएंगे। तो सबसे पहले अगर हम इसके प्राइस की बात करें तो प्राइस के लिहाज से vitara brezza आपको जो इसका एक्स शोरूम प्राइस है वो है ग्यारह पॉइंट चार लाख रुपीस, जो इसका एक्स शोरूम प्राइस होगा। वहीं पर अगर हम tata nexon की बात करें तो इसका एक्स शोरूम प्राइस जो है वो रहेगा ग्यारह पॉइंट तीन चार लाख, यानी कि ग्यारह लाख चौंतीस हज़ार रुपये। अब इन दोनों वेरिएंट में मोटा मोटा तीस हज़ार रुपये का फ़र्क है। दोनों कार की अगर स्पेक्स की बात करें तो हम आपको इनकी पहले रेटिंग बता देते हैं। मारुति brezza को यहाँ पे थ्री पॉइंट नाइन की रेटिंग मिली हुई है, वहीं पर tata nexon को फोर पॉइंट फाइव की रेटिंग मिली है। यहाँ पर tata nexon आगे बढ़ जाती है। इंजन डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो brezza में आपको चौदह सौ बासठ सीसी का और tata nexon में आपको ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी का इंजन देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर Maruti Brezza four cylinder engine के साथ आती है, तो वहीं पर nexon थ्री सिलेंडर इंजन के साथ आती है। ट्रांसमिशन आपको दोनों में मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों में मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर मारुति brezza में फोर स्पीड का गियर बॉक्स ऑप्शन मिलता है, जबकि nexon में आपको सिक्स स्पीड गियर बॉक्स का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पर भी nexon बाजी मारती है। और ये दोनों गाड़ियाँ फ्रंट व्हील ड्राइव हैं, इसलिए यहाँ पर इस सीढ़ी पर दोनों बराबर पे ही रहती हैं। मारुति brezza का टॉप वेरिएंट आपको टोटल एट कलर्स में मिलता है, लेकिन वहीं पर nexon में टोटल सिक्स कलर्स ही अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर brezza नंबर मार लेती है। कितना देती है ये सबका फेवरेट वर्ड है, क्यों ना हो, क्योंकि हम अब इसके माइलेज की बात करेंगे। तो माइलेज के लिहाज से अगर बताएं तो मारुति brezza यहाँ पे आपको अठारह पॉइंट सात छह के एम पी एल की माइलेज देती है, लेकिन यहीं पर tata nexon आपको सत्रह K M P L की एवरेज देती है। तो इस मामले में माइलेज के लिहाज से मारुति सुजुकी brezza आगे बढ़ जाती है। अब अगर इसके टायर साइज़ की बात करें तो यहाँ पर इन दोनों गाड़ियों में आपको आर सिक्सटीन यानी कि सोलह इंच के टायर मिलते हैं। तो इस पायदान पर ये दोनों गाड़ियाँ बराबर पे ही हैं। बूट स्पेस में अगर हम बात करें तो यहाँ पर मारुति brezza में तीन सौ अट्ठाईस लीटर का और nexon में तीन सौ पचास लीटर के साथ ये nexon एक स्टेप और ऊपर चली जाती है। अब दोनों की लेंथ, विड्थ और हाइट की बात करें तो brezza की जो लेंथ है वो है three nine nine five M M, width one seven nine zero M M और हाइट है one six four zero M M की। वहीं पर nexon में इसकी जो लेंथ है वो है three nine nine three M M की, विड्थ है one eight double one M M की और हाइट है one six zero six M M की। आपको बता दें कि इन दोनों गाड़ियों में स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो कंट्रोल मिल जाता है, यानी कि दोनों गाड़ियाँ यहाँ पर भी बराबर हैं। क्रूज़ कंट्रोल दोनों में मिलता है तो इसलिए यहाँ पर भी बराबर है। और अगर एयर बैग्स की बात करें, यहाँ पर भी ये दोनों गाड़ियाँ बराबर ही रैंक पे आती हैं, क्योंकि दोनों में आपको ड्राइवर और पैसेंजर साइड में एयर बैग्स मिल जाते हैं। इंजन्स की बात करें तो यहाँ पर brezza में आपको K fifteen B I S G petrol engine मिलता है। वहीं पर tata nexon में आपको one point two litre Revotron turbocharge petrol engine मिलता है। अब अगर इन दोनों गाड़ियों की पावर की बात करें तो maruti brezza आपको एक सौ तीन पॉइंट दो छह बी एच पी की पावर देती है और अगर वहीं nexon की बात हो तो यहाँ पे आपको एक सौ अठारह पॉइंट तीन बी एच पी की power plus एक सौ सत्तर एन एम टॉर्क जनरेट करके ये गाड़ी आपको देती है। तो nexon यहाँ पर एक स्टेप आगे चली जाती है। दोनों गाड़ियों की परफॉर्मेंस की बात करें, सस्पेंशन की बात करें तो maruti brezza में आपको फ्रंट में MacPherson struts with coil springs मिलते हैं, रियर में आपको torsion beam with coil springs मिलते हैं। वहीं पर nexon में आपको independent lower wishbone MacPherson struts with coil springs मिलते हैं और रियर में semi independent close profile twist beam with coil springs and shock absorbers मिलते हैं। ब्रेक्स की बात करें तो brezza में आपको फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम मिलती हैं। nexon में भी रियर में आपको ड्रम और फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स ही मिलते हैं, तो यहाँ पे दोनों सेम पायदान पर ही हैं। स्टीयरिंग टाइप की बात करें तो brezza में आपको इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग मिलता है, वहीं पर nexon में पावर स्टीयरिंग मिलता है। इन दोनों गाड़ियों की टर्निंग रेडियस की बात करें तो maruti brezza यहाँ पर पाँच पॉइंट दो मीटर्स लेती है, जबकि nexon पाँच पॉइंट एक मीटर लेती है। तो ये बहुत ही माइनर सा जो फ़र्क है, तो इसलिए हम यहाँ पर किसी गाड़ी को नंबर नहीं देंगे। अब बात करते हैं इन दोनों गाड़ियों के इंटीरियर की। तो आपको बता दें कि tata nexon में आपको यहाँ पर डुअल टोन डैशबोर्ड मिल जाता है, maruti brezza में ऐसा कुछ भी नहीं मिलता। वेंटिलेटेड सीट्स दोनों गाड़ियों में नहीं मिलती। अब अगर इसके एडिशनल इंटीरियर फीचर्स की बात करें तो brezza में आपको ए सी नॉब्स पर क्रोम फिनिश मिल जाती है, piano black centre garnish on I P मिल जाता है, Acceleration on I P and door trims मिल जाते हैं, क्रोम इनसाइड डोर्स हैंडल्स मिल जाते हैं, डोर आर्मरेस्ट विद फैब्रिक मिलती है, लगेज रूम इल्यूमिनेशन मिल जाता है, ग्लव बॉक्स इल्यूमिनेशन मिल जाता है, फ्रंट फुटवेल इल्यूमिनेशन मिल जाती है, multi information display with trip meter and fuel indicators, seven step illumination control, inside door grab handles, meter illumination colours, audible headlights on reminders, key off reminder, center lower box, driver ticket holder, passenger sun visor, upper hook in luggage room, center lower knob जो कि क्रोम के साथ मिलती है, techno effect accent, center lower audio ring, piano black finish के साथ मिलती है, शिफ्ट लीवर क्रोम के साथ मिलती है। वहीं पर अगर टाटा बात की जाए तो यहाँ पे आपको tri arrow theme interior, tri arrow pattern with premium white and finish, dashboard mid pad, chrome finish on air vents, flat bottom steering wheel, door trim fabric insert, central console storage, umbrella holder in front doors, interior lamps, full digital instrument cluster, voice alert, low fuel, door open, seat belt reminder और बहुत कुछ फीचर्स आपको इसमें मिलते हैं। साथ ही इसमें आपको grand control console with front arm rest के साइड में आपको मिल जाते हैं। दोनों गाड़ियों में आपको जो अपहोल्स्ट्री है वो फैब्रिक में ही मिलती है। लेदर सीट्स दोनों में नहीं आती, बट दोनों में आपको लेदर सीट हेडरेस्ट मिल जाते हैं। फ्यूल कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पर मारुति brezza में अड़तालीस लीटर का टैंक लगा हुआ है, तो वहीं पर nexon में चौवालीस लीटर्स का ही टैंक आपको मिलता है। अब इन दोनों गाड़ियों के एक्सटीरियर्स की बात करें तो दोनों गाड़ियों में आपको एलॉय व्हील्स मिल जाती हैं। लाइट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको brezza में L E D headlights, D R L lights, projector headlights और एल ई डी टेल लैम्प्स मिल जाती हैं। वहीं पर nexon में आपको D R L lights, projector headlights, L E D tail lights और कॉर्नरिंग फॉग लाइट्स भी मिल जाती हैं। maruti brezza में आपको ट्रंक ओपनर जो है वो मैनुअल मिलता है, जबकि nexon में आपको इसके इसके लिए रिमोट मिल जाता है। और इन दोनों गाड़ियों के अगर एडिशनल एक्सटीरियर फीचर्स की बात करें तो आपको brezza में dual purpose L E D D R L, integrated front turn indicators, floating roof design, split rear combination lamps, L E D high mounted stop lamp, body colour door handles, body coloured O R V Ms, wheel arch extensions, side under protection garnish, side door moulding, body coloured bumpers, gun metal grey roof rails, skid plate garnish in silver आपको मिल जाती हैं। वहीं tata nexon में आपको projector headlamps with tri arrow D R L lights, tri arrow signature L E D tail lamps, dual tone roof colour with black A pillar and C pillar, piano black O R V Ms with turn indicators, door side body cladding for scratch protection, waistline and rear X factor with contrast colour sixteen inch diamond cut alloy wheels भी मिल जाती है। वहीं पर दोनों गाड़ियों में आपको आउटसाइड रियर व्यू मिरर भी मिल जाता है।
Turn indicator zone O R V M दोनों में मिलते हैं। जेनन हेडलाइट्स आपको दोनों में से किसी में नहीं मिलती। ट्रंक लाइट आपको दोनों गाड़ियों में मिलती है। रियर स्पॉयलर्स दोनों गाड़ियों में मिलते हैं। एंटीना दोनों गाड़ियों में नहीं मिलती। साथ ही इन दोनों गाड़ियों की व्हील बेस की बात करें तो आपको मारुति brezza में twenty five hundred M M का व्हील बेस मिलता है और वहीं nexon में twenty four ninety eight M M, यानी कि कोई ज़्यादा फ़र्क यहाँ पे भी नहीं है। तो हम यहाँ पे भी दोनों में से किसी को भी नंबर नहीं देंगे, ये दोनों बराबर पे ही रखेंगे। दोनों गाड़ियों की ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो मारुति brezza में आपको one ninety eight M M का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, लेकिन nexon इससे काफ़ी अलग ऊपर चली जाती है क्योंकि यहाँ पे nexon को दो सौ नौ यानी कि दो सौ नौ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। एडिशनल फीचर्स की अगर बात करें तो brezza में आपको यू एस बी चार्जिंग पॉइंट नहीं मिलता, लेकिन आपको nexon में फ्रंट और रियर दोनों में मिल जाती है। लेन चेंज इंडिकेटर आपको nexon में मिलता है लेकिन brezza में नहीं मिलता है। One touch operating power window Brezza में मिलती है, nexon में नहीं मिलती। ड्राइव मोड्स आपको सिर्फ nexon में मिलते हैं, तीन तरह के ड्राइव मोड्स आपको मिल जाते हैं लेकिन आपको यहाँ पे brezza में नहीं मिलते। नंबर ऑफ स्पीकर्स की बात करें तो brezza में आपको चार स्पीकर्स मिलते हैं, लेकिन वहीं पर nexon में आपको आठ स्पीकर्स मिलते हैं, यानी कि एट स्पीकर्स मिलते हैं। ए सी आपको दोनों गाड़ियों में मिल जाता है। रियर ए सी डक्ट आपको केवल nexon में मिलता है। हीटर दोनों गाड़ियों में मिलता है। पावर स्टीयरिंग दोनों गाड़ियों में मिलता है और दोनों गाड़ियों में आपको टिल्टेड स्टीयरिंग व्हील भी मिल जाता है। स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो कंट्रोल आपको दोनों गाड़ियों में मिलता है। क्रूज कंट्रोल दोनों गाड़ियों में मिलता है। Power window front and rear दोनों में आपको, यानी कि दोनों गाड़ियों में आपको मिलता है। एडजस्टेबल सीट्स दोनों गाड़ियों में आपको मिलती है। एडजस्टेबल फ्रंट पैसेंजर सीट्स आपको दोनों गाड़ियों में मिलती है। लंबर सपोर्ट दोनों गाड़ियों में मिलता है। फोल्डिंग रियर सीट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको सिक्सटी फोर्टी रेशियो दोनों गाड़ियों में अवेलेबल है। रियर सीट सेंटर आर्मरेस्ट आपको दोनों कार्स में मिल जाएगा। टैकोमीटर दोनों गाड़ियों में मिल जाएगा। डुअल ट्रिप मीटर दोनों गाड़ियों में मिल जाएगा। Low fuel warning lamp, clock, seat belt warning, A M F M radio, U S B auxiliary input, automatic headlamps, auto rain sensing wipers, follow me home headlamps, adjustable headlamps, touch screen display दोनों गाड़ियों में आपको मिलता है। फ्रंट कप होल्डर्स दोनों गाड़ियों में आपको मिलती है, लेकिन यहाँ पर सनरूफ आपको सिर्फ nexon में मिलती है, brezza में नहीं मिलती। अब बात करते हैं इन दोनों गाड़ियों की सेफ्टी की। तो यहाँ पर मारुति brezza में आपको एंटी पिंच पावर विंडोज़ मिल जाती हैं, लेकिन nexon में नहीं मिलती। Speed sensing auto door lock आपको दोनों गाड़ियों में मिल जाते हैं। आइसोफिक्स चाइल्ड सीट्स माउंट आपको दोनों कार्स में मिल जाती हैं। हेड अप डिस्प्ले सिर्फ आपको nexon में मिलता है। डे नाइट रिव्यू मिरर आपको सिर्फ brezza में मिलता है। हिल असिस्ट का फीचर इन दोनों कार्स में आपको मिल जाएगा। A B S, E B D, brake assist, साथ ही इन दोनों गाड़ियों में आपको इंजन इमोबिलाइजर भी मिल जाएगा। ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम आपको सिर्फ nexon में मिलता है। रियर वॉश वाइपर्स और रियर डिफॉगर आपको दोनों कार्स में अवेलेबल है।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देखा कि इन दोनों गाड़ियों की मैं अगर कंपैरिजन किया तो यहाँ पर जो मार्क्स हम देंगे, यहाँ पर brezza को मिलते हैं टेन पॉइंट्स, लेकिन यहाँ पर विजेता बनी है nexon, जिसको मिलते हैं पूरे फिफ्टीन पॉइंट्स, जो कि brezza से सीधे सीधे पाँच पॉइंट्स ज़्यादा है। तो आपका क्या कहना है इन दोनों कार्स के बारे में, और अगर आपके पास भी इनमें से कोई कार है तो अपने एक्सपीरियंसेस हमसे कमेंट बॉक्स में आकर के बिल्कुल शेयर कीजिए। साथ ही अगर आप टाटा ऑल्ट्रोज़ के अलग अलग वेरिएंट्स के बारे में पूरी पूरी डिटेल्स चाहते हैं तो उसकी वीडियो भी आपको, उसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप वहां जाकर के टाटा ऑल्ट्रोज़ के अलग अलग वेरिएंट के वीडियोस देख सकते हैं कि कौन से वेरिएंट में आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। वीडियो यहाँ तक देख लियो तो फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो, क्योंकि हम आपके लिए लेके आते रहते हैं ऐसे ही ऑटोमोबाइल जगत की सारी न्यूज़ अपडेट्स जो कि फ्यूचर में आपके काम आ सकती हैं।